पैन इंडिया स्टार प्रभास कृती सेनन और सेफली खान स्टार और फिल्म आदी पुरुष शुकरवार को थेटर में रिलीज हो गई है फैन्स ने जस तरह दिल खोल कर रमायन की कहानी पर बनी इस मौडरन स्क्रीन अडाप्टेशन का स्वागत किया वो देखने लायक था आदी पुरुष के ड्वान्स बुकिंग ही इशारा कर रही थी कि फिल्म को पहले दिन बहुत जबदर शुरुवात मिलने वाली है अब शुकरवार के बॉक्स ओफिस केलेक्शन की रिपोर्ट सामने आने लगी है और ये इशारा कर रही है कि प्रभास के स्टार्डम के सहारे बॉक्स ओफिस का भवर पार करने वाली आदी पुरुष ने उमीद से कई भेतर कमाई की है आदी पुरुष की कास देखे तो प्रभास किलावा कृती सैनन सेफली खान या सने सिंग ऐसे स्टार्ड नहीं है जिने बॉक्स ओफिस पर बहुत बड़ी ओपनिंग के लिए जाना जाता हो पहले ही दिन 500 करोड रुपे की ओपनिंग आदी पुरुष ने एडवांस बुकिंग सही ओल्मोस्ट 30 करोड रुपे ग्रॉस केलेक्शन एडवांस में जुटा लिया था उमीद की जा रही थी कि इंडिया में फिल्म बड़े अराम से 75 से 80 करोड रुपे की बीच कलेक्शन कर सकती है मगर शुकरवार की बॉक्स ओफिस रिपोर्ट ये इशारा कर रही है कि आदी पुरुष ने इससे भी कही बहतर परफॉर्म किया है प्रभास की फिल्म के लिए सबसे कमाल की बात ये रही कि नाशनल मल्टिप्लेक्स चैन्स के साथ ही फिल्म ने सेंगा स्क्रीन पर भी जम कर कमाई की है Trend Reports इशारा कर रही है कि फिल्म को जनता सुईकार कर चुकी है और पहले वीकेंड तो इसकी कमाई जोरदार होने वाली है विदेशों में भी Solid Collection Box Office Reports बताती है कि विदेशों में भी करीब 2200 स्क्रीन पर रिलीज हुई आदी पुरुष को पहले दिन Solid Start मिला है फिल्म का Overseas Gross Collection 35 से 40 करोड रुपे के करीब हो सकता है यानि फाइनल आकड़ों में इंडिया और Overseas Markets को मिला कर आदी पुरुष का Total Worldwide Collection 1500 करोड रुपे के करीब पहुच सकता है दिन आगे बढ़ने के साथ फाइनल आकड़ों में ये कन्फर्म हो जाएगा कि आदी पुरुष का Gross Opening Collection 1500 करोड पार पहुचा है या नहीं लेकिन ऐसा होने की चांस बहुत जादा दिख रहे है और इसके साथ ही प्रभास पहले ऐसे इंडियन स्टार बन जाएंगे जिनके खाते में Worldwide 100 करोड से जादा ओपनिंग करने वाली तीन फिल्म में होंगी इससे पहली उनकी भाववली 2 और साहू को भी Worldwide Box Office पर 100 करोड उपे से जादा की ओपनिंग मिली थी वहीं आदी पुरुष को मेकर्स ने शुरू सही प्रभास की स्टार्डंग के दम पर मार्केट में रखा है और प्रभास इस मामली में पूरी तरह डिलिवरी करते हुए नजर आ रहे हैं उनकी फैन फॉलिंग ने पहले वीकेंड फिल्म के खुब टिकेट खरीदे हैं लेकिन स्टोरी टेलिंग डायलॉग और रमायन की कहानी को स्क्रीन पर एडाप्ट करने में हुई चुक के लिए फिल्म को कई नेगेटिव रिव्यूज भी मिल चुके हैं इसका असर सोमवार में नजर आएगा और वीकेंड के मुकाबले फिल्म की कमाई में गिरावट नजर आ सकती है लेकिन इस वीकेंड तो आदी पुरुष बॉक्स ओफिस पर धमाकिदार कमाई करती नजर आ रही है आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है कॉमेंट सेक्षिन में अपने राए हमें जरूर बताएं